नमस्कार दोस्तों, आप सभी का yah kaise 2 चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप लोग ऑनलाइन आधार कार्ड में करेक्शन करना चाहते हैं? नाम, address, date of birth, mobile number, email ID, photo या कुछ भी आप लोग यहाँ पे करेक्शन करना चाहते हैं तो आप लोग घर बैठे कैसे कर सकते हैं, चलिए बताता हूँ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे आप लोग करेक्शन करना चाहते हैं तो आप लोग देखिए आधार कार्ड की ऑफिशियल साइट को ओपन कर लीजिए। जैसे आप लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऐसा पेज ओपन होगा। दोस्तों जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, आप लोग क्लिक करेंगे तो यहीं पे आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लोग बुक अपॉइंटमेंट के थ्रू आप लोग क्या-क्या करेक्शन कर सकते हैं वो आपको दिखाता हूँ। आप लोग घर बैठे अपने मोबाइल से क्या-क्या कर सकते हैं वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए गेट आधार और यहाँ बुक एंड अपॉइंटमेंट, हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर नया पेज ओपन हुआ और यहाँ पे आप लोग देखते हैं इसके थ्रू आप लोग क्या-क्या कर सकते हैं। फ्रेश आधार एनरोलमेंट कर सकते हैं, name update, address update, mobile number update, email ID, date of birth, gender, biometric, photo and fingerprint update. दोस्तों यहाँ पे देखिए सब कुछ आप लोग अपडेट कर सकते हैं। आपको यहाँ देखिए सिलेक्ट सिटी लोकेशन, अगर आपका यहाँ सिटी है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपका सिटी यहाँ पे नहीं है तो आपको नीचे देखिए यहाँ प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और यहाँ सिलेक्ट रेजिडेंट टाइप या इंडियन रेजिडेंट आपको यहाँ पे टिक करना है। Login by mobile number, email ID, जिसके थ्रू आप लोग लॉगिन करना चाहते हैं आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर और जो कैप्चा कोड यहाँ पे शो करेगा, यहाँ पे कैप्चा कोड को इंटर करके सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, यहाँ इंटर ओटीपी पे क्लिक करेंगे, सबमिट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लॉगिन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोग जो जो भी करेक्शन करना चाहते हैं यहाँ पे शो होगा। तो दोस्तों ऐसे आप लोग ऑनलाइन करना चाहते हैं, दोस्तों ये हो गया जैसे आप लोग अपॉइंटमेंट कर लेंगे, फिर जो ये रिसीविंग मिलती है आपको लेके जाना होगा। जैसे आप लोग घर बैठे करना चाहते हैं, आप लोग कहीं जाना नहीं चाहते हैं, वो आप लोग क्या क्या करेक्शन कर सकते हैं वो ही बता देता हूँ। तो दोस्तों ऐसे मैं यहाँ पे आ गया हूँ। तो दोस्तों इसके लिए हमें यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्लिक करना है, फिर क्लिक करना है और फिर क्लिक करना है और यहाँ पे देखें यहाँ पे आना होगा। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक मिल जाएगा, आप लोग क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इस साइट पे आ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रोसेस चल रहा है, हमें वेट करना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए welcome to my आधार, सबसे पहले हमें यहाँ लॉगिन वाले पे क्लिक करके सबसे पहले लॉगिन कर लेना है और यहाँ इंटर आधार आधार नंबर लिखना होगा और जो कैप्चा कोड शो करा है यहाँ पे लिखना है। फिर यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को इंटर करके यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करके सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। और यहाँ पे आप लोग क्या क्या अपडेट कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग देखते हैं। यहाँ पे देखिए अपडेट योर नेम और date of birth, Gender, address, mobile number, email ID, यहाँ बायोमेट्रिक डाटा के लिए आपको देखिए आधार सेवा केंद्र में विजिट करना होगा। तो दोस्तों इसे मैं यहाँ पे अपडेट करना, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कितना फीस लगता है, पचास रुपये फीस लगता है। और यहाँ पे देखिए ज़्यादा से ज़्यादा तीस दिन में यहाँ पे अपडेट हो जाता है। तो हमें यहाँ प्रोसीड टू अपडेट आधार यहाँ पे क्लिक करना होगा और फिर यहाँ पे ऐसा पेज ओपन हुआ। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोग क्या क्या अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन शो रहा name, date of birth, gender और एड्रेस। दोस्तों यहाँ पे आप लोग इतना अपडेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए नेम के लिए यहाँ पे आप लोग कितनी बार कर सकते हैं, यहाँ पे शो करा सिर्फ यहाँ पे देखिए दो बार कर सकते हैं। यहाँ डेट ऑफ बर्थ के लिए मेरा देखिए जीरो शो कर रहा, आप मैं देखिए वन टू जो भी शो कर रहा हो यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ जेंडर में भी देखिए आपको कुछ शो करेगा और यहाँ एड्रेस में शो करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ जीरो शो करा तो यहाँ पे आप लोग ऑनलाइन अपडेट नहीं कर पाएंगे। जैसे यहाँ पे देखिए कुछ नंबर शो करेगा, इस पर शो करेगा तो आप लोग इसे भी अपडेट कर पाएंगे। तो दोस्तों से यहाँ पे हमें अपने नाम को अपडेट करना है तो यहाँ नेम यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं वहाँ पे टिक करना होगा। फिर यहाँ प्रोसीड टू अपडेट आधार आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए जो भी लिस्ट शो कर रही है आप लोग इसे अपडेट करते हैं तो आप लोग घर बैठे कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो हमें यहाँ प्रोसीड टू अपडेट आधार यहाँ पे क्लिक करना होगा और फिर ऐसा पेज ओपन हुआ। दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपका नाम शो करेगा और यहाँ डिटेल्स टू बी अपडेट। दोस्तों यहाँ पे आपको न्यू नेम लिखना होगा, जो भी आप लोग नया नाम रखना चाहते हैं, और यहाँ हिंदी हो जाएगा। मैनुअल अपलोड डिजी लॉकर, तो यहाँ पे आपको देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। तो यहाँ select valid supporting document type यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या वैलिड है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बैंक पासबुक भी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, देखिए PAN card, passport, photo bank ATM, photo credit card. दोस्तों यहाँ पे देखिए जितनी भी लिस्ट है इसके थ्रू आप लोग कर सकते हैं। वोटर आईडी कार्ड भी है, स्कूल आईडी कार्ड भी है। तो दोस्तों इससे हमें यहाँ पे देखिए कुछ भी अपडेट करना है तो दोस्तों इसे मैं यहाँ देखिए पैन कार्ड यहाँ पे क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पे ऐसा पेज ओपन हुआ। फिर हमें यहाँ ओके वाले पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके हमें यहाँ पे इसे फोटो को अपलोड कर देना है। फिर यहाँ नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पे फिर हमें देखिए पचास रुपये का पेमेंट करना है और यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट सेंड हो जाएगा। दोस्तों फिर यहाँ पे देखिए ज़्यादा से ज़्यादा तीस दिन में मेरे ये देखिए आधार कार्ड में नेम चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह आप लोग आधार कार्ड में ऑनलाइन कुछ भी करेक्शन कर सकते हैं।